गुट मॉनिंग इस्टूडेंट्स एक बार फिर से आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार पीबेर इस्टूडी में सिच्छा और मेहनत दो ऐसी सुनहरी चावी हैं जो भागे के दरवाजे खोल देती हैं और इन ही सुनहरी चावी के साथ आज हम भी आपके साथ अपने भागे का दरवाजा खोलने की कोसिस करेंगे आप लोग भी साक्षी रहिएगा और कलास को पूरा देखेगा देखी इंग्लिस में लिखा देखकर मत परेसान होना और हिंदी में लिखा देखकर हैरान मत होना हम दोनों language में बताएंगे दोनों question जो हिंदी में लिखा उसे इंग्लिस भी बताएंगे और जो इंग्लिस में लिखा उसे हिंदी भी बताएंगे एक कुश्चन इंगलिस में होगा, एक हिंदी में होगा, जिससे आप दोनों लोगों का विश्वास बराबर बना रहे हैं, चलिए, सबसे पहला कुश्चन क्या कहता है, और नमबर और एक बात इधर पहले समझ भागना मत और आपसे एक बिनमबर निबेदन है, कम से कम इस कलास को दस मिनट जरूर देखना अगर मैद सीखना है तो, गारंटी हमारी होगी सीखाएंगे हम, लेकिन देखोगे तब, देखे, आड का मतलब होता बी सम, ठीक न, आड नमबर मतलब होता बी सम संख्या, और इबयान नमबर मतलब होता है सम संख्या, ठीक है, इबयान नमबर है, हाँ नीचे कल लो, और ये आड नमबर, याद रखना Hindi-Inglish दोनों जानों कि तब कल्याण है् एक language में कामनी बनने वाला Hindi तो छोड़ी ने सकते होमारी मात्रिभासा है English अगर हमें दुनिया में रहना है तो International Language है हमें English आने चाहिए तो दोनों आना चाहिए आपको तो कहने का यह मतलब है मार्ट मतलब क्या इज मतलब है दसम मतलब योगफल जोड एनी मतलब कोई भी तू मतलब दो और नमबर मतलब विसम संख्या कहने का यह मतलब है इस कुश्चन का हिंदी में यह मतलब होगा कि किनी तो विसम संख्या का योगफल क्या होता है अब सबसे बड़ी एक मुसीबत ह कि यह विसम संख्या क्या है कौन सी बला है तो देखो विसम संख्या वो होती है याद कर लो मैंने पिछली कलास में बताया भी है वैसे जिन संख्याओं के लाश्ट डिजिट वन थ्री फाइब सेबन नाइन यह होते हैं वो विसम संख्याय का लाती हैं कितने होते हैं विसम संख्याओं के लिए जिनके लाश्ट डिजिट वन थ्री फाइब सेबन नाइन यह होते हैं वो विसम संख्याय का लाती हैं रट लो इन्हीं पांच डिजिट को बस और संख्या की बात बोलें तो 0,2,4,6,8 पांच यह और पांच हो दोनों बराबर है इन ही डिजिट को मिला करके संसार की सारी संख्याइं बनती है तो याद रखना जिन संख्याओं के लाइस्ट डिजिट 1,3,5,7,9 हो वो भी सम होती है यानि और होती है और जिनके 0,2,4,6,8 हो वो सम हो होती है यानि की इवेन होती है चली कहानी आगे देखते हैं के रहा कि किनी दो वी सम संख्याओं का यह क्या होगा चलो मैं दो ले लेता हूं मालनो तीन और चार ले लिया तो तीन और और एक तो चार हुआ ना मैंने दो वी सम संख्या लिया फोर आया ना फोर इजा संख्य यहां से यह सिद्ध होता है कि यदि हम किनी दो और नमबर यानि कि विसम संख्या को जोड़ते हैं तौना योगभल हमेसा एक समशंख्या होती है क्या होता है? समशंख्या होता है ठीक ना? क्या होगा? समशंख्या होगी एक्जामपल के लूप में इसको लिख लो और आंसर क्या लिकोगे? अगला मुसिबत देख लेते हैं प्यारा कि बाटिद्दा समाफ एनी टू इवेन नमबर किनी दो समसम्ख्याओं का योगफल क्या होगा तो साथियों इसका भी वही आंसर होगा कैसे चलो दिखते हैं फोर में टू एड करो ये टू में फोर करो सिक्स हुआ कुछ लोगों के मन में आ रहा होगा काहे फोर टू लिए दूसरा काहे नहीं लिए चलो ले लो दो और छे ले लो दो में छेड करो गेट होगा ये भी एक समसंख्या है इवेन नमबर है जीरो ले लो आट ले लो तब भी आट होगा ये भी एक समसंख्या इबेन नमबर है कोई भी दो समसंख्या ले लो जो आपके दिमाग में आए उनको जोड लो और जोड के बताना चलो जैसे मालो मैंने 22 ले लिया और 64 ले लिया दोनों समसंख्या हैं जोड लो 4 दो 6 और 6 दो 8 86 भी एक क्या है, सामसां क्या है बात समझे न, अच्छे से लाइप में कभी न भूलोगे और हाँ, कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किये भी नहीं ही जैजैकार नहीं होती तो साथियों, कोशिस करिये मैंने शुरू में ही कहा था कि सिच्छा और मेहनत तो ऐसी सुनहरी चावियां हैं इनसान के हाथ में जो उनके सुए हुए भाग एको जगा देती है और एक बात ये भी जान लो जब इनसान पैदा होता है न तो कोरा कागज की तरह होता है उसकी भाग और किस्मत उसके द्वारा किये गए काम उसी लिखे जाती है बगवान नहीं लिखे बेचता है जो कहता है यार मेरे भाग में नहीं है वो तो मेरे नसीब में नहीं है वो गाना सुना है ना सिकुवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिलाने, ये बिल्कुल गलाथ है, बिल्कुल गलाथ है ये, सही तो ये है, सबसे बड़ा रोख क्या कहेंगे लोग, और इसी चक्कर में लोग बरबाद हो जाते हैं, तो चलो, लोग जो कहें उन्हें कहेंने तो अपना काम देखते हैं, दूसरा क बताईए कि निमनलिखित में कौन सा कथन सकते हैं, अब ये हिंदी में लिखा है, अब इसे इंगलिस में कैसे समझेंगे, तो चलो, देखो इधर, ये मैंने रखा है सारा मैटेरियल हिंदी इंगलिस में, मेहनत ना करनी पड़े, हम भी यही सोचते हैं, इसका मतलब क्या प कि आसाते हैं, काथन क्या है जरा ध्यान से देखना, तीन बिसम संक्याओं का योग सम होता है, तीन बिसम संक्याओं का योगफल सम होता है, इंगलिस में बोलेंगे, the sum of three odd number is even, बोलो, even odd, अभी दो दो का तो हिसाब आपने उपर देख लिया, लेकिन ये नहीं मुसीबत ल कि तीन बिसम संक्याओं जोड़ोगे तो उसका योगफल सम होगा, अगर ये लाइन इसकी सही है, तो यहाँ पर लिखोगे सत्य, ये ट्रू लिखोगे, तो चलो ये लाइन सही है कि नहीं मैं देख लेता हूँ, तीन बिसम संक्याओं ले लो, तीन एक चार पाच नौ, ती तीन हासी लेक, सही जोड़ रहा हूँ ना, और एक एक दो एक तीन एक चार, कितना हो गयतिरालिस हो गया, ट्राइ कर लो यार हजार बार ट्राइ कर लो, ये सरासर गलत है ये, क्या है ये, सत्य तो है, लेकिन असत्य है, समझ गये ना, इसको इंगलिस में लिख लोगे, फा इसको ताहे होता है, सामने ही तीख रहा है, चलिए, धूसरा स्टेट्मेंट देखते हैं, इनका, इसРЕट दर फाल इसे, वेधर आ, क्या ठेकाता है रुस में, इस्टेट वेधर, इस्टेट्मेंट, और ट्रुऑ रफाल्स, ऐसा है है न, इसमेंगलिस में, चलिए, दो भी स समसंख्याओं और एक समसंख्या का योगफल सदयो समसंख्या होता है इसका कहने का यह मतलब है दूसरी लाइन का कि किनी दो और नमबर ले लो और एक इवेल नमबर ले लो और जब अकर तीनों को जोड़ोगे ना आप खुदा ना खास्ता तो क्या हेगा वो हमेशा एक समसं क्या होगी चलिए हम यह भी देख लेते हैं इनका भी कतन क्या है इधर ध्यान से देखना बहुत ही ध्यान से देखना और अगर मैथ सीखना है न यार तो कलास छोड़के मत जाना मैं बार-बार बता रहा हूं छोड़के न जाना तुम आदे हजार करके और हम भी नहीं जाने वाले वादे करके और पूरी कलास समझाने के बाद ही चाहेंगे चलो आगे देखते हैं क्या होगा इसमें दो भिसम संख्या और एक संख्या ले लो फटा फट दो भिसम संख्या चलो आप बताओ या मैं कुछ भी ले लेता हूँ दो एक समसंख्या मेन ले लिया इन दोनों को एक सम्संख्या मैनने ले लिया चलो मैने जीरो ले ले लिया है साथ तीन जोड़ो दस हुआ हम यार लग थो रह सही हो गया दो भी सम ऐक सम चलो एक और ट्राइब करते हैं क्या वहoration जिंदगी का साथ में नहीं लेकिन मैंने गलत लिखा है वू कैसे कह रहा था तो प divisam संक्या लो एक समसंख्या लो मैंने उल्टा कर दिया कैर दो भी शम संक्या लेना man by god अ चलो एक भी संक्या मैंने लेखन लिया खे ले तो 70 तो 75 बाज़ भिस किल लग्र रहसा ही लिखा है तो प्रैकल लेते हैँ जा दा लो इसको 15 बना लो, इसको भी बनाना है भी सम, चलो इसको 17 बना लो, और इसको 18 बना लो, अब ट्राई करते हैं, क्या होता है, तीन ट्राई करेंगे बस, अब आगे निकलने वाला, इसको लिख तो सथे, यानि कि यह क्या है, यह लाइन ट्रू है, क्या है, यह सही है, देखोगे ना, मैंत के फीछे फागल हो जाओगे, अगर हर एक क्लास को पूरा देख लिया तो, पार्ट नमबर नौ आप से मिस हो रहा है, क्योंकि नाइन नमबर पार्ट हम यूटूब पर कभी पब्लिश नहीं करने वाले हैं, यह टैन नमबर पार्ट आप देख रहे हो, उसके लिए आ संख्याओं का गुडणफल भी सम होता है, चलिए यह भी अजमा लेते हैं, बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, बड़ा फ्रेंडली सब्जेक्ट है यह, यह पुरूप करके दिखाता है, क्योंकि आजकर हमारे इंडिया में सब पुरूप मांगते हैं न हर चीज का, तो चलि हम भी फुरूप दिखाते हैं, तीसरा नंबर क्या कहता है, कितना सही है, कितना गलत है, तीन बिसम संख्याओं का गुडणफल, तीन बिसम संख्याओं का गुडणफल बिसम संख्या होती है, कैसे होती है, क्यों होती है, क्यों नहीं होती है, तीन बिसम संख्या मैंने ले इज और नंबर राइट और रांग थ्रिफाइब जा 15 15 से बन जा 105 है बट यह तो चोटे मोटे नंबर थे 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 थो बड़ा बड़ा ले लो हुं हुं चलो इक टीस है साथ तीन ओके कर लो साथ रिक इस एक किस में गुड़ा करोगे आपको पता है कि किस का वर्ग 441 होता है सही लिखा की गलत बता तो जल्दी से फटा फट कमेंट करके उसके बाद हम सब आगे बढ़ते हैं और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों वो दो मैंने दिखा दिया आपको अब आप इसे प्यार से लिख सकते हो इसका आंसर यह क्या है य अगर समझना है तो मैं बार-बार बोल रहा हूं कलास नहीं छोड़ना है नहीं समझना है जाओ आराम से बिंदाद से घुमट आलो बहुत सारे चैनल है खोचते रहो चौतान दूर्ट